Haryana at 9 PM news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबर से। गोपालपुर में शादी समारोह में ताबड़तोड़ फायरिंग, लड़की घायल। संगीत समारोह में देरी से आने पर टोकने को लेकर हुई थी कहा सुनी। गोपालपुर गांव में एक शादी समारोह में उस समय भगदड़ मच गई जब वहां पर ताबड़तोड़ गोलियां चलने लगी। लेडीज संगीत में महिला देरी से पहुंची तो उसे सिर्फ टोका गया था। इसी से नाराज महिला के साथ वहां पर कहासुनी हो गई, जिसमें महिला के बेटे ने ताबड़तोड़ गोलियां चला दी, जिसमें एक लड़की सहित तीन घायल हो गए, जिन्हें खरखुदा की सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में दाखिल कराया गया, जहां से तीनों को रोहतक पीजीआई रेफर किया गया है। पुलिस ने संदीप के बयान पर आरोपी मां बेटे के खिलाफ मामला दर्ज कर मामले की छानबीन शुरू कर दी है। आरोपी महिला को गिरफ्तार कर लिया गया है। गोपालपुर निवासी संदीप का कहना है कि उसके चाचा के लड़के इसके लिए शुक्रवार को इन्होंने बांध बैठाया हुआ था। उधर दूसरी तरफ पड़ोस में एक लड़की की शादी थी, उनके वहां पर भी शादी की रस्में चली हुई थी। संदीप के रिश्ते में ताई जब लड़के सोनू की शादी में आई तो उसकी मां ने उसे देरी से आने के लिए टोक दिया। केवल इतना ही कहा था कि कभी तो टाइम से आ जाया कर, हमेशा लेट आती है। इसी बात से नाराज होकर वह वहां से गोपालपुर में ही अपने घर चली गई। उसका घर दोनों शादी कार्यक्रम वाले घरों के बीच में था। कुछ देर बाद उक्त महिला अपने लड़के को लेकर आई, जो कि उन्हें गालियां देने लगा। ऐसे में जब उन्होंने उन्हें ऐसा करने से रोका तो उसके लड़के ने पिस्तौल निकाली और ताबड़तोड़ गोलियां चलानी शुरू कर दी, जो कि एक गोली उसकी गर्दन के पास छू कर निकल गई, जबकि उसके भाई के पैर में गोली लगने के साथ ही संगीत में आई पड़ोस की एक लड़की जिसकी शादी होनी थी, उसके भी पाँव में गोली लग गई। ताबड़तोड़ गोलियां चलने से गांव में अफरा तफरी मच गई। आरोपी मौका पाकर फरार हो गया। सभी तीनों घायलों को इलाज के लिए रोहतक पीजीआई भेजा गया। पान के बाद शाम को गोपालपुर गांव में सोनू की शादी को लेकर बनवारा निकल रहा था। लड़की गांव की महिलाओं के साथ निकलते हुए बनवारे को देख रही थी। इसी दौरान वहां पर गोलियां चलने लगी और उनमें से एक गोली लड़की रिंकी के पांव में लगी। इस तरह से दोनों शाद दोनों शादी के परिवारों में मातम छा गया। एसएचओ विवेक मलिक का कहना है कि दो युवकों व एक लड़की को गोली लगी है। आरोपी व उसकी मां के खिलाफ संदीप के बयान पर मामला दर्ज कर लिया गया है। आरोपी महिला को गिरफ्तार किया जा चुका है। जल्द ही उसके लड़के आरोपी को भी गिरफ्तार किया जाएगा। लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Haryana at 9 PM news channel. नमस्कार।